हैलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए बाकिरियान के चैप्टर 13 का दिव्यू लेकर रहा हूँ और पिछले चैप्टर में हमने देखा कि जैक कई चोटे घाने के बाद गायल हो गया था और कोशो के कोशल के परभावशाली परदर्शन से दर्शक अश्चर चकित रह गयते जिसे कोड कटर के नाम से जाना जाता है लेकिन अपने चोटो के बावजूद जैक शान्त होकर काम करने के लिए तयार था और दूसरी और हमले का जवाब देने के लिए कोशो भी गंबीर दिख रहा था इसलिए वो दूसरा हमला करने के लिए तयार हो जाते हैं और कट्स की सीरीज में दर्शक ये देखकर थ्रिल्ड हो गए थे कि कोशो की काली उंगलिया और जैक के दाथ बहुत घातक हैं और ये तो क्लियर था कि दोनों एक चीज़ से बचने में कामयाब हो रहे थे और वो थे यूद के नियम जिसमें हात्यारों के इस्तमाल पर रोक थी और अपने अपोनेंट की अगली चाल के लिए लड़ाई मारपीट और लातों की एक सीरीज के साथ जारी रहती है जा दोनों लड़ागे अपने कोशल और शक्ती का परदर्शन करते हैं और फिर कोशो सफल होता है जैक के चेहरे पर वार करने में जिससे उसकी बाई आग बुरी तरह से परवावित हो गई थी हालाकि जैक ने हार नहीं मानी और मोके का फायदा उठाते हुए कोशों को हाथ से पकड़ लिया और उसे काटने की कोशिश भी की और पिछला चप्टर इस कलाइमिक्स के साथ ख़तम हुआ तो लागे क्या होगा इसके एकसाइटमेंट के साथ इस सब्ता का नया अद्ध है काउंटलेस ग्रीक्स के पैरों को दिखा कर चुरू होता है और ये उस दिन के एक महतुपून गटना की और बढ़ते हुए हमें पर था जिसका उद्धेश ये कॉलोजियम में सबसे आउस्टेंडिंग योधाओ को निर्दारित करना था इसने ये एक व्योलन से भरी एक घटना थी जिसने दर्शुओं को मंत्र मुग्द कर दिया था और वो अच्चरे चकीत होकर अपने पसंदीता लड़ागू को एक ताकतवर और विशाल का योधा को फटकारते हुए देख रहे थे और अपने अपोनेंट के शरीर के एक हिस्से को काटने के कारण योधा ने अपने अपोनेंट के अनुचित रणनीती के प्रती अपना डिसकमफर्ट शो किया जो कभी भी चोक नहीं करता और उसके काटने इसे फाइटर ने ना केवल घावो कर दर्स सा बलकि काफी खून भी भाया और दर्शक हैरान होकर सवाल करने लेए कि काटने का सहारा लेकर जो कुछ वाँ हो रहा था वै उस अकाड़े में एक अनुचित कार रहे था फिर योदा ने तुरत उसकी रननीती की अलोचना करते हुए बुकाबले में रैफरी को बिलाया अपने अपोनेंट की रननीती दिखाने के लिए जिसने उसे ऐसे काटा जैसे की वो एक छोटा बच्चा हो और उसने अपने अपोनेंट को बेईमान योदा होने के लिए फटकार भी लगाई जिससे उसकी कंडीशन उजागर हुई जिसमें उसने अपनी चैस्ट का घाव दिखाया और अपनी तोचा का एक टुकड़ा भी खो दिया और जजिस ने अनूपव किया कि बुज़ूर्गों के चैरे पर गबराहट के एक्स्प्रेशन आ गए थे इस कन्फूजन की स्थीति के बीच ये सब क्या हो रहा था फिर उसके अपोनेंट ने उन्हें आशवासन दिया कि काटना कोई कायरता पून रनीती नहीं है और उसका दावा है कि काटना कोई बचकानी हरकत भी नहीं है बलकि जिवी तरहने का कारे है जिसे जंगली जानवर ने भी वारियर की तरह अपना है और फिर खोशना होती है कि वह एक जंगली जानवर की तरह अपने दातों का उपयोग करता है और अपने काटने को एक भेंकर शेर के काटने के बराबर मानता है जो अपने शिकार का शिकार करता है जिस पर दर्शक इस तरह की कारवाई और खोजना को सुन कर बहुत ही परबावित होते हैं और ये इत्यास में एक इंपोर्टन गटना थी और ये पहली वर्थागी लड़ाकु एक ओफिशल कॉमपेटिशन में था और इससे पहले की दर्शकों ने युद में हत्यार के रूप में अपने दातों का सारा लेने को अपनी एक्सेपनेंस दी यो ता हिस्ट्री ओफ ओफ कॉमपेक में इस तकनीक का पदर्शन करने वाला पहला फाइटर बन जाता है जो भूमिगत शेतर में वर्थमान में लोट रहा है और हमें फिर जैक हानमा दिखता है जो दिश्ट्री होने के बाद उसकी बाई आग में कोशो की ट्रैपीजियस मसन में बयंकर काटने से दर् कोशो इस भूके जानवर के दया पर निर्बर है और ऐसा लगता है कि इससे बचने आप कोई रास्ता नहीं है दर्शक इस बात की घहराई से परभावित हुएगी कैसे एक साधारन हाथ मिलाने से थोड़े ही समय में गटनाओं की एक सीरी शुरू हो गए और बाकी फाइट को काटने के लिए किया और ये एक अनेक्सपेक्टिड और एक शोकिंग काम था जिसमें जैक ने अचानक अपनी गर्दन को टेजी से घुमाया और इस तरह अपने दुश्मन की गर्दन का टुकड़ा फार दिया कि जैसे वो कुछ भी ना हो और ये एक्शन यूद में समान बना रखी थी जिसने उसे भागने से रोक रखा था जिसके बाद जैक ने श्रेश्टा के एक्सप्रेशन के साथ कोशो को उपर से नीचे तक देखा फिर अपने घंबीर गाफ के दर्द से ओवर्वेल्म्ड कोशो ने अनेक्सपेक्टिड रूप से जमीन की और अपनी जिसके बाद वो लड़ाई कतम करने के इरादे से गला गोटने की अनुमती लेकर उसकी पीट पर हाथ फेरने लगा और उसने इस लोग के साथ उसे बिहोश करने की कोशिश की फिर डोपर ने काटसूमी को कमेंट किया कि जैक कितना परभावशा लिया और उसने एक साधारन ह मिलाने के साथ उस सीक्वेंस की शुरुआत की जिससे स्थिती पूरी तरह से नियंतरण में आ गई है फिर जैक अपने शक्तिशाली पैरों का यूज करके कोशो की कमर को कैद करने के लिए मैदान में लेट गया जिससे लगता है कोशो उसकी मजबूत पकड़ से फ्री होने में आसमर्त है और नरेटर का सोजाव है कि हम लड़ाई की अंत को अब देख सकते क्योंकि कोशो अपनी चेतना खो रहा है और जैक कोशो को गिराने के लिए अपने हातों और पैरों से दबाव दे रहा है लेकिन तबी जब ऐसा लगता है कि कोशो अपनी चेतना खो रहा है और चेतना खो चुका है जैक उसे छोड़ देता है फिर वो धीरे धीरे खड़ा होता है और कोशो की गर्दन को काटने के पक्ते इरादे से मूँ खोलता है जबकि नरेटर आचरे करता है कि ये क्या हो रहा है फिर जैक कोशो की गर्दन की और लक्षे करते हुए अपना सबसे घा तक हमला शुरू करता है और दर्शकों को समझ नहीं आता कि जैक ऐसा क्यों कर रहा है पिर ऐसा लगता है कि इस एडिशनल हमले से पहले ही किये गए लौक के साथ वो जीच चुगा है और अब बागी का नया चैप्टर थ्री वीक्स के बाद पब्लिश किया जाएगा दूसरे शब्दों में मांगा फिर से एक अच्छा ब्रेक लेगी और इस चैप्टर ने हमें जैक हानमा और कोशो के बीच इंटेंस फाइट में एक रोमांची क्राइस दिखाया है और इस चैप्टर ने ना केवल दो फाइटर्स के बीच लड़ाई की शेलियों में अंतर को दशाया बलकि गहराई से बताया भी है और कुछ लोगों के लिए मनोविज्यानिक और रननीतिक पहलियों में ये चैप्टर छोटे एक्शन सीन के कारण बढ़ा हुआ लग सकता है लेकिन ये समझना महतुपूर्ण है कि ये छोटा एक्स्प्रेनेशन है जो इसे अर्थ देता है वास्तम में इस पर जोड दिया गया है कि काटने का रिसोर्स मुख्य रूप से बच्चों और महिलाओं दुआरा यूज किया जाता है हलाकि इस से जैक को कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि वे जीतने के लिए कुछ भी करेगा और आखिरकार दात वो हतियार है जो मनुश्यों को नेचर ने आशिरवाद में दिया है और जंगली जानवर इस बात का परमाण है कि दात और पंजे लम्मे सब्वे तक धिवित रहने के लिए बेसिक है और ये सपश्ट हो गया है कि जैक बाकी की तरह नहीं है और वो बाकी फाइटर्स की तरह मोरल कोड का पालन भी नहीं करता और काटने वाला साइबोग पहले ही एक ऐसे शेतर में परवेश कर चुका है जिसे केवल जंगली जानवर ही जानते है और अले चैप्टर के लिए मुझे विश्वास नहीं था कि जैक लडाई को इस सीमा तक ले जाने के लिए सक्षम है लेकिन अब मैं हैरान हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि उस शेतर में एक घाव गातक हो सकता है और अगर कोशो का हिलाज जल्दी नहीं किया गया तो उसके लिए अच्छा नहीं होगा मैं आपके लिए लडाई का नतीजा थ्री वीक्स के बाद बताऊंगा इन लास्ट आप अपने थोर्ट्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताएं और यूद आपके लिए यह वागा अच्छा नहीं होगा वाग्स करेंट के लाएं